NEET का पेपर हो जाने के बाद बहुत सारे बच्चों के ना आइडियल नंबर नहीं आ पाते, जितना उन्होंने एक्सपेक्ट किया था उतने नहीं आ पाते। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि why you should take a drop for the NEET और NEET एक बार आपको और क्यों देना चाहिए। तो देखो, सबसे पहली बात तो यही है कि आपको डॉक्टर बनना है, आपके पास एक एम्बिशन है, आपके पास एक विजन है, एक सपना है, तो वो सपना आपकी सारी नेगेटिव एस्पेक्ट से ऊपर है। अगर आपको डॉक्टर बनना है और आपने ठान रखा है आपको डॉक्टर बनना है, तो एक बार और NEET आपको दे देना चाहिए। दूसरी चीज, अब जब आपने NEET दे दिया और आपको experience हो गया कि पेपर पैटर्न कैसा है, क्वेश्चंस कैसे हैं और क्योंकि क्यों NEET स्पीड बेस्ड टेस्ट कहलाता है, तो अब आपको पता है कि आपको किन एस्पेक्ट्स में इंप्रूव करना है। ये सब चीज़ें आपको पहले नहीं पता थी, अब आपको पता है आप किन चीज़ों में लैक करते हो। आपने हो सकता है तुक्के ज़्यादा मार दिए हो या नेगेटिव मार्किंग हो गई हो। तो जो भी चीज़ें हैं, अब आप ड्रॉप जब लोगे तो आपको पता है कि किन चीज़ों में आपको ध्यान देना है और वो मिस्टेक दोबारा नहीं होंगी। इससे आपके नंबर ज़्यादा आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तीसरी चीज़, ऐसा देखा गया है, देखो मैं भी dropper रहा हूँ और मैं अपने experience से बता रहा हूँ कि ड्रॉप लेने के बाद आपके अभी जितने नंबर आए ना उससे तो डेफिनेटली ज़्यादा नंबर आने, क्योंकि पहली बात आप स्क्रैच से चालू नहीं कर रहे हो, आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, आपको बस रिफाइन करना है, पॉलिश करना है। एक और अच्छा पॉइंट ड्रॉप लेने के लिए ये है कि आप अपने ऊपर फाइनली अब बिलीव करोगे। देखो, जब आप ड्रॉप लोगे और आप एक और बार NEET देने की सोचोगे तो अब आपको पता है ना कि आपने क्या गलतियां की और आप उस पर काम कर रहे हो। दूसरी बात यह कि आपको ये पता है कि बिना ड्रॉप के अगर आपके 400-500 नंबर आ रहे हैं तो ड्रॉप लेने के बाद डेफिनेटली आप 600, 650, 700 की रेंज तक पहुंच सकते हो। Nothing is impossible. Drop लेना ज़रूरी बन जाता है जब आपको आप ये ठान लेते हो कि आपको डॉक्टर ही बनना है और आपको एम्स जैसे प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस में जाना है या फिर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाना है। ड्रॉप लेने का फाइनल और सबसे इंपॉर्टेंट वजह ये है कि बहुत सारे लोगों के पास पैसे नहीं होते कि वो प्राइवेट कॉलेजेस अफोर्ड कर सके। वो लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, जैसे मैं बिलोंग करता हूँ, एंड उनके पास वो कैपेबिलिटी नहीं है, उनके पास वो रॉयल्टी नहीं है कि वो प्राइम कि वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में जा सके और एक डेढ़ करोड़ रुपए दे सके। तो अगर आपको अपने पेरेंट्स के पैसे बचाने हैं जो कि आपको बचाने चाहिए, तो आप एक बार और ड्रॉप ले सकते हो। ड्रॉप लेके जब आप पढ़ाई करोगे तो आपको पता है आपको किन चीज़ों पे ध्यान देना है, आपको पता है आपको कैसे पढ़ना है। और अब जब आप अच्छे से प्लानिंग करोगे, अपनी मिस्टेक्स नहीं दोहराओगे और timetable और मेंटोर तमीज़ का चूज करोगे, भले ही आप एक coaching इंस्टीट्यूट ज्वाइन करो ना करो, self study करो ना करो, वो आपकी कॉल है, लेकिन ड्रॉप लेने के बाद I am telling you आपका पेपर पहले से काफ़ी अच्छा जाएगा। तो चांस लेने से अच्छा या compromise करने से अच्छा, जैसे अगर आप mbbs की कैपेबिलिटी रखते हो, आप सर्जन बनने की कैपेबिलिटी रखते हो और आप आयुर्वेद या physiotherapy, डेंटल ऐसी चीज़ों में जाके अपने आप को compromise कर रहे हो, तो आगे जाके आपको बहुत दुख होने वाला है। ये है फाइनल और सबसे इंपॉर्टेंट वजह ड्रॉप लेने की। मैंने भी इसी वजह से ड्रॉप लिया था, क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैं डेंटल चूज़ करूँ या physiotherapy चूज़ करूँ, आयुर्वेद चूज़ करूँ, मैं नहीं कह रहा बेकार स्ट्रीम्स है, लेकिन मेरे माइंड में मैं एक आइडियल इमेज बना के बैठा था ना कि मुझे mbbs डॉक्टर बनना है, मुझे सर्जन बनना है। तो अगर मैं ये सारी चीज़ें चूज़ करता तो मैं अपने आप को धोखा दे रहा था, मैं अपने आप से compromise कर रहा था। और आगे जाके जब मैं अपने दोस्तों को वो सारी चीज़ें बनते हुए देखता जो मुझे बनना चाह, जो मैं बनना चाह रहा था, तो मैं अपने आप से कोप अप नहीं कर पाता। इसलिए मैंने ड्रॉप लिया और इसलिए आपको भी अपने आप को एक चांस देना चाहिए और ड्रॉप ले लेना चाहिए।